तो दोस्तों बीते रात bigg boss में काफी खतरनाक फाइट देखने को मिली। यहाँ पर ईशा और सामर्थ्य एक तरफ से लड़ रहे थे, वहीं दूसरी तरफ से मुनावर और अभिषेक देखने को मिले। यहाँ पर सामर्थ्य ने एक बहुत ही अच्छा पॉइंट बोला, जिसे कि यहाँ पर पब्लिक के तरफ से काफी ज्यादा नोटिस किया जा रहा। यहाँ पर Samarth Ne Munawar से बोला कि इस शो में सबसे पहले नाजिला का नाम लाया कौन? वो तो मुनावर ने ही लाया ना, नहीं तो नाजिला को आखिर यहाँ जान कौन रहा था। ये बिल्कुल उसी तरीके का सिचुएशन है जैसा कि खानजादी के साथ हुआ था। खानजादी ने सबसे पहले खुद ही मेडिकल, अपना जो भी मेडिकल उसका कंडीशन था या फिर उसके साथ जो भी मेडिकल प्रॉब्लम था, उसको सबसे पहले खुद खानजादी ने शो में बताया, उससे सिंपैथी बटोरने का कोशिश किया। और जब लोग उसके मेडिकल के बारे में बोलने लगे, उसके बारे में बात करने लगे, उस पर टॉन्ट करने लगे, तो इस चीज़ से खानजादी को प्रॉब्लम होने लगा और वो रोने लगी थी। और सेम सिचुएशन यहाँ पर मुनावर का भी है। मुनावर ने सबसे पहले नाजिला का नाम लिया, उसके बारे में बात किया, और जब हम लोग नाजिला का नाम लेकर यहाँ पर बात करना शुरू किए हैं तो अब मुनावर को प्रॉब्लम हो रहा, तो अब मुनावर को परेशानी शुरू हो गया है। भाई जब इतना परेशानी ही है तो शो में नाम ही क्यों लेते हो? तो ये एक बहुत ही वैलिड पॉइंट था जो कि चिंटू ने यहाँ पर रखा मुनावर के सामने और शो के साथ बाकी सारे कंटेस्टेंट्स के सामने। अब इस चीज को लेकर आपको क्या लगता है कि नाजिला का नाम अगर शो में उछल रहा तो इसके पीछे का असली कारण कौन है? आ, शो के बाकी कंटेस्टेंट या फिर munawar faruqui खुद या फिर bigg boss? इस बारे में आप क्या कहना चाहते हो नीचे कमेंट करके अपनी राय जरूर बताएं। अच्छा, और भी अपडेट्स के लिए Khabri Man को सब्सक्राइब जरूर कर लेना।